फाइनली गदर्टू फिल्म सिनेमा गरों में लग चुकी है और पहले दिन जो इस फिल्म ने छपपर फार कमाई की है मैं ये मानता हूँ कि अभी तक बोलिवुड के इतियास में सनी पाजी की जितनी भी फिल्म में आई हैं उसमें सबसे बहतरीन कलेक्शन रहा है इस फिल्म और तीसरी फिल्म है गदर्टू जिसका सभी लोगों को बेसबरी से इंतजार था देखो सबसे पहली बात यह है कि जिन लोगों ने भी गदर 2001 में सिनेमा गरों में देखी होगी है बाद में उसे टीवी पर देखा है तो खास दोर पर वो सभी लोग इस बात को जानते हैं क उसकी तुल्ला कर रहे हैं वो गदर बन से कर रहे हैं जो कि मैं यह मानता हूँ कि यह बात सच है कि तुल्ला होती है पहले पार से और हर कोई यही चाहता कि पहले पार से बहतर बने लेकिन अनिल शर्मा जो इस फिल्म के डिरेक्टर है और शक्तिमान जो तलवार जो इसके राइटर है, उनसे वो फिल्म बन गई थी, कोई उस फिल्म को बना नहीं सकता, आज अगर दोबारा से कोई चाहे शोले फिल्म को बनाना, रमेशिप्पी जी ने भी बहुत कोशिश की, उन्होंने शान बनाई, सागर बनाई, बहुत तराम तमाम तरह की फिल्में बनाई, उस चोले वो फिर दुबारा से बना नहीं पाए, ऐसे के आशिप जी, जिन्होंने मुगले आजम बनाई थी, तो मुगले आजम दुबारा बन नहीं सकती, उसी तरह से गदरवन जो है, वो बन चुकी, वो दुबारा नहीं बन सकती, आपच्छे उसमें 100 करोड, 500 करोड कितने भी रुपे लगा लो, लेकिन उसके बावजूद भी मैं यह कहना चाहूँगा कि जो गदरवन की जो गदरवन की बहुत सारी यादे जोड़ी हुई है, खास दोर पर हैंड पंप की, हैंड पंप का जो सीन आता है, इतनी आपको हसी भी आएगी, इतना मजा भी आएगा, औ और इस बार तारा सिंग, सिर्फ हैंड पंपनी बहुत सारी चीज़े आपको उखाड़ते विए दिखाई देंगे, पूरी फिल्म के अंदर, देखो अगर आप इस्टोरी के साब से सोचोगे, तो मैं सच कहूँगा कि सबसे कमजोर जो कड़ी है इस फिल्म की वो इसकी कहा लेकिन इन सब के बाउचूद भी मैं कहूंगा कि इस फिल्म को हम लोगों को देखना चाहिए, सिनेवा गरों में जाकर पूरे परिवार के साथ, क्योंकि कोई वल्गारिटी नहीं है, कोई ये फिल्म आप पर किसी भी तरह का मैसिज नहीं थोपती, जैसे बहुत सारी फिल लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि उन्होंने एक अच्छा मैसिज देने की कोशिश किया पूरी फिल्म के अंदर, और मेरे साब से पाकिस्तान को भी यहाँ पर उस तरह से नहीं दिखाया, कि पाकिस्तान का बहुत जादा मतलब अपमान हो गया, बेस्ती हो गई, जो पाकि पाकिस्तान की जगा आज हिंदुस्तान में होते हैं, तो आज हमारे हालात भेतर होते हैं, तो यही फिल्म का डायलोग है, कि आज अगर उन्हें मौका दिया जाए, तो आदे से जादा पाकिस्तान खाली हो जाएगा, और यह बिल्कुल मैं मानता हूँ कि यह बिल्कुल रि पीचा दिखाना, दूसरों को तबाह करने पे खर्च करती है, अपनी डवलपमेंट पे खर्च नहीं करती है, और यहीं आज उसकी सबसे बड़ी दूरतशा है, कि कोई उसे करजा देने को तयार नहीं है, अमेरिका ने अपने हाथ पीछे खीच लिए, चाइना ने अपने फिल्म मेरे साब से और भी बहुत बेतर बन सकती थी, यहां सबसे बड़ी कमी मुझे लगती है, राइटर शक्तिमान तलवार जी की, कि उन्होंने बहुत अच्छी स्क्रिप्ट का चुनाओ नहीं किया, उन्हें स्क्रिप्ट पर बहुत मेनत करनी चाहिए थी, और दूसरी कमी रही है अनीलिष शर्मा जी की, अनीलिष शर्मा जी एक बहुत अच्छे डारेक्टर है, और मैं यह मानता हूँ कि उनकी जो भी दसविया बार भी जो भी फिल्म है, सबसे हलका डारेक्शन मुझे इसी फिल्म का नजर आता है, कि कोई भी जो सीन है, लोजिकल नहीं पटेल का काम देखने लाइक था पहले पार्ट में लेकिन इस बार अमिशा पटेल को भी बहुत जादा स्क्रीन नहीं मिली, बहुत जादा कुछ उनके लिए करने के लिए नहीं था, तो मैं काफी जादा डिसपोइंट हुआ इस बात को लेकर, क्योंकि मैं दिल से चाहता था कि सनी पाजी और अनीर शर्माजी की जो धांसु जोड़ी है, जिन्नोंने आज तक गदर, दा हीरो, बहुत बेहतरिन, अपने ये लगातार जबर्दस फिल्में दीएं, सिंग साब्दा गरेट, भले वो बोक्स ओफिस पर बहुत अच्छी नहीं रही हो, लेकिन फिर भी व स्विचारधारा आज हम पर थोपी जा रही है, बहुत सारे बड़े-बड़े डिरेक्टर, चैये शराजो, करन जोहर हो, जिन लोगों को हम जानते हैं कि इन लोगों को देश कोई लेना देना नहीं है, ये सब लोग पश्चीमी सब्वेता के पीछे पागल हैं, और उसी को सनी पाजी को हम बहुत सारी आने वाली फिल्मों में और देखना चाहते हैं, बाकि अगर आप लोग भी मेरी बात से सहमत हो, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, अपनी परतिकरी आविश्य दीजेगा, देखिए यहाँ पर मैंने आप लोगों को जो भी मेरी बना नहीं सकता